नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप पच्चीस प्रमुख खबर जानते हैं।
पूर्वी लद्दाख सीमा पर चीन के साथ जारी तनाव के बीच भारतीय सेना हर परिस्थिति से निपटने की तैयारी कर रही है। सीमा पर जारी तनाव के बीच शुक्रवार को भारतीय वायुसेना ने पाक अधिकृत कश्मीर पी ओ के और चीन सीमा के पास फॉरवर्ड एयरबेस पर सुखोई तीस एम के आई लड़ाकू विमान सी एक सौ तीस जे सुपर हरक्यूलिस विमान ने उड़ान भरी। बता दें कि चीन के साथ जारी गतिरोध के बीच इस बात की आशंका जताई जाती है कि चीन और पाकिस्तान दोनों भारत के खिलाफ एक साथ आ सकते हैं। ऐसी स्थिति से निपटने के लिए वायुसेना दोनों मोर्चा का एक साथ सामना करने की तैयारी कर रही है। मौसम विभाग के अनुसार मानसून कमजोर पड़ सकती है। बरसात का मौसम लगभग बीतने को है। मौसम विभाग के अनुसार राज्य के सभी जिलों में बादल छाए रहने की संभावना है। पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा, सरायकेला, पाकुड़ और साहेबगंज में बारिश के साथ मेघ गरज की संभावना है, जिसे लेकर विभाग ने अलर्ट भी जारी किया है। पारा शिक्षक गांव टोला में जाकर दस बच्चों की पढ़ाई की जिम्मेदारी लेंगे। जिले के सभी पारा शिक्षक को अब अपने टोला के दस बच्चों की पढ़ाई पर नजर रखनी होगी। डीजी साथ पर दिया गया कंटेंट बच्चों तक पहुंचा कि नहीं, बच्चे उसे पढ़कर समझ पाए कि नहीं, इसकी पूरी जानकारी उस टोले के पारा शिक्षक की होगी। बता दें कि इस संबंध में शुक्रवार को जिला शिक्षा कार्यालय की ओर से आदेश भी जारी कर दिया गया है। शिक्षकों के टैगिंग की जवाबदेही स्कूल के प्राचार्य की होगी। प्राचार्य को इस बात का भी ख्याल रखना होगा कि शिक्षक और बच्चे का अनुपात सामान्य है। पारा शिक्षक बच्चों के साथ लगातार संपर्क में रहे और सभी बच्चे शनिवार को आयोजित होने वाले क्विज में हिस्सा ले, इसकी जिम्मेदारी भी पारा शिक्षकों की होगी। झारखंड में बारह सौ इकसठ नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो रांची से चार सौ दस, बोकारो चौवालीस, चतरा तीन, देवघर पचहत्तर, धनबाद अठासी, दुमका पंद्रह, जमशेदपुर एक सौ चौवालीस, गढ़वा सैंतीस, गिरिडीह सैंतालीस, गोड्डा चौदह, गुमला सात, हजारीबाग अंठावन, जामताड़ा दस, खूंटी तिरसठ, कोडरमा अठारह, लातेहार ग्यारह, लोहरदगा इकतालीस, पाकुड़ सात, पलामू अट्ठाईस, रामगढ़ बाईस, साहेबगंज छः, सरायकेला चालीस, सिमडेगा से चौदह व पश्चिमी सिंहभूम से उनसठ मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या सतहत्तर हज़ार सात सौ नौ है, जबकि चौंसठ हज़ार पाँच सौ पंद्रह लोग स्वस्थ हुए और छह सौ इकसठ की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या उनसठ लाख एक हज़ार पाँच सौ इकहत्तर है, जबकि अड़तालीस लाख छियालीस हज़ार एक सौ अड़सठ लोग स्वस्थ हुए और तिरानवे हज़ार चार सौ दस की मृत्यु हो गई। भारत में नए संक्रमितों की संख्या पचासी हज़ार चार सौ पैंसठ मिले हैं, जबकि तिरानवे हज़ार स्वस्थ हुए हैं। झारखंड में शुक्रवार को छह की मौत हुई है, जो जमशेदपुर व पश्चिमी सिंहभूम से दो दो, जबकि धनबाद व गोड्डा से एक एक की मौत हुई है। शुक्रवार को बारह सौ सत्तर मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: बोकारो चार सौ पच्चीस, चतरा दो सौ आठ, देवघर दो सौ इक्कीस, धनबाद नौ सौ पाँच, दुमका दो सौ उनतीस, पूर्वी सिंहभूम इक्कीस सौ अड़सठ, गढ़वा एक सौ पंचानवे, गिरिडीह दो सौ उनचालीस, गोड्डा दो सौ बारह, गुमला तीन सौ सोलह, हजारीबाग छः सौ छियासठ, जामताड़ा एक सौ तीन, खूंटी दो सौ तिरानवे, कोडरमा तीन सौ छियानवे, लातेहार दो सौ तेरह, लोहरदगा दो सौ अठहत्तर, पाकुड़ नवासी, पलामू एक सौ इकहत्तर, रामगढ़ दो सौ बहत्तर, रांची अड़तीस सौ अड़तालीस, साहेबगंज एक सौ चार, सरायकेला तीन सौ निन्यानवे, सिमडेगा एक सौ पंचानवे, पश्चिमी सिंहभूम तीन सौ चौरासी हैं। झारखंड के किसानों की कर्ज माफी मार्च तक। झारखंड के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने घोषणा कर दी है कि मार्च के अंत तक किसानों की कर्ज माफी का सरकार ऐलान कर देगी। इससे पहले झारखंड प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष सह राज्य के वित्त व खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने केंद्र सरकार की ओर से लाए गए नए बिल कृषि बिल को काला कानून करार दिया है। श्री उरांव ने कहा है कि इस नए काले कानून के तहत कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में पूंजीपतियों की ओर से मनमानी की कोशिश की जाएगी, क्योंकि इसमें यह स्पष्ट नहीं है कि किसानों को कितना न्यूनतम समर्थन मूल्य मिलेगा। कृषि विधेयकों का झारखंड में विरोध। झारखंड की राजधानी रांची समेत अलग अलग जिलों में अलग अलग पार्टी और बैनर के तले संसद के पास किए गए कृषि संबंधी बिलों का शुक्रवार को विरोध किया गया। इन तीनों विधेयकों को किसान विरोधी बताते हुए किसान समन्वय संघर्ष समिति ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से पूछा कि आलू, प्याज और राशन आवश्यक वस्तु नहीं तो क्या है। कृषि विधेयकों के खिलाफ में किसान समन्वय संघर्ष समिति ने एक रैली का आयोजन किया था। यह रैली शहीद चौक से राजभवन होते हुए एल्बर्ट एक्का चौक पहुंचा। पंद्रह अक्टूबर को राज्यव्यापी चक्का जाम करेंगे आदिवासी संगठन। झारखंड विधानसभा के मानसून सत्र में सरना कोड बिल नहीं लाने से आदिवासी संगठन के लोग नाराज हैं। आदिवासी संगठन के नेता ने खुद को ठगा महसूस कर रहे हैं। इसके विरोध में आगामी पंद्रह अक्टूबर को राज्यव्यापी बंद और चक्का जाम का ऐलान किया है। सरना कोड लागू नहीं होने से दो हज़ार इक्कीस की जनगणना में आदिवासियों का अस्तित्व खत्म करने का षड्यंत्र रचने का आरोप आदिवासी संगठन के नेता लगा रहे हैं। बिहार विधानसभा चुनाव के साथ नहीं होंगे झारखंड में उपचुनाव। बिहार विधानसभा चुनाव के साथ झारखंड में उपचुनाव नहीं कराए जाएंगे। झारखंड की दुमका और बेरमो विधानसभा सीट पर उपचुनाव होने हैं। बता दें कि उम्मीद की जा रही थी कि बिहार विधानसभा चुनाव दो हज़ार बीस की तारीख के ऐलान के साथ ही झारखंड की दो सीटों पर होने वाले उपचुनाव की तारीख की भी घोषणा चुनाव आयोग कर देगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। मुख्य निर्वाचन आयुक्त सुनील अरोड़ा ने शुक्रवार को देश की राजधानी दिल्ली में बिहार चुनाव की तारीख की घोषणा की। देवघर से ग्यारह साइबर अपराधी गिरफ्तार। झारखंड के देवघर जिला में पुलिस ने ग्यारह साइबर क्रिमिनल को गिरफ्तार किया है। ये लोग गूगल के रिमोट एक्सेस ऐप के जरिए लोगों से ठगी करते थे। गुप्त सूचना के आधार पर छापामारी करके पुलिस ने इन लोगों को अलग अलग थाना क्षेत्रों से गिरफ्तार किया है। बाबूलाल मरांडी की कोरोना जांच रिपोर्ट पॉजिटिव। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी की कोरोना जांच रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। बाबूलाल मरांडी ने खुद सोशल मीडिया के माध्यम से यह जानकारी देते हुए बताया है कि शुरुआती लक्षण दिखाई देने पर उन्होंने अपना टेस्ट करवाया और उनका कोरोना जांच रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। उन्होंने ट्वीट कर कहा कि वे सभी के आशीर्वाद से जल्द ही स्वस्थ होकर लौटेंगे।
किसानों के समक्ष आत्महत्या करने के सिवा कोई दूसरा चारा नहीं होगा, मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कृषि से संबंधित केंद्र सरकार द्वारा संसद में पारित तीन नए विधेयक को किसान विरोधी करार देते हुए कहा है कि अब किसानों के समक्ष आत्महत्या करने के सिवा कोई दूसरा चारा नहीं होगा। उन्होंने इसे संघीय ढांचे पर सबसे बड़ा हमला करार दिया है। हेमंत सोरेन ने शुक्रवार को रांची स्थित झारखंड मंत्रालय में आयोजित संवाददाता सम्मेलन को संबोधित कर रहे थे। सभी अंचल में आज जमीन विवाद का निपटारा होगा। जिला के सभी अंचल कार्यालय में शनिवार को भूमि विवाद समाधान दिवस का आयोजन किया जाएगा। उपायुक्त ने हर शनिवार को इसका आयोजन करने का निर्देश दिया है। बता दें कि इसमें अंचल अधिकारी, थाना प्रभारी के साथ अंचल निरीक्षक, राजस्व उप निरीक्षक एवं अंचल अमीन भी उपस्थित रहेंगे ताकि भूमि विवाद का त्वरित निष्पादन सुनिश्चित हो सके। भूमि विवाद समाधान दिवस में आए मामलों से संबंधित प्रतिवेदन हर सोमवार को निश्चित रूप से उपायुक्त को उपलब्ध कराना है। पहली इंश्योरेंस लोक अदालत आज, पचास करोड़ से अधिक का होगा सेटलमेंट। झारखंड में आयोजित होने वाली देश की पहली इंश्योरेंस लोक अदालत में पचास करोड़ रुपए से अधिक के मुआवजे का सेटलमेंट होगा। कोर्ट में इंश्योरेंस के लंबित लगभग पाँच सौ केस के अलावा दस हजार से अधिक मामलों का निष्पादन किया जाएगा। बता दें कि कोरोना के समय इंश्योरेंस लोक अदालत से लाभुकों को जो मुआवजा मिलेगा उससे उन्हें आर्थिक कठिनाइयों से उबरने में थोड़ी सहायता मिलेगी। झारखंड ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन में तीन सौ सत्तावन रिक्तियां के लिए आवेदन। झारखंड ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के तहत राज्य के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग ने चिकित्सा अधिकारी और रेडियोलॉजिस्ट के तीन सौ सत्तावन पदों के लिए इच्छुक व योग्य उम्मीदवार से आवेदन आमंत्रित किए हैं। बता दें कि इस नोटिफिकेशन के अनुसार स्पेशलिस्ट मेडिकल ऑफिसर के दो सौ चौवन जबकि रेडियोलॉजिस्ट के इक्कीस और मेडिकल ऑफिसर के बयासी पदों के लिए आवेदन मांगे गए हैं, जिसके लिए पाँच अक्टूबर दो हज़ार बीस से पहले आवेदन करना होगा। शिक्षकों की रोटेशन प्रणाली समाप्त। राज्य के सरकारी स्कूलों में शिक्षकों की लगी रोटेशन की प्रक्रिया समाप्त होगी। शिक्षकों को अब हर दिन स्कूल आना होगा। इसके लिए शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने निर्देश दिया है। प्राथमिक शिक्षा निदेशालय की ओर से आयोजित वेबिनार में उन्होंने कहा कि शिक्षकों की रोटेशन प्रणाली सबसे पहले खत्म की जाए। शिक्षक गांव में किसी पेड़ के नीचे खुले स्थान पर या फिर घर घर जाकर बच्चों की समस्या का हल करेंगे। बता दें कि बच्चों को किताबें दी जा चुकी है, ऐसे में उन्हें जो कुछ समझ में नहीं आ रहा है उसका समाधान करेंगे। किसानों को न्यूनतम समर्थन मूल्य मिलता रहेगा, सी पी सिंह। पूर्व मंत्री और भाजपा विधायक सी पी सिंह ने कहा है कि नए विधेयक के पारित होने के बाद भी किसानों को समर्थन मूल्य मिलता रहेगा। कांग्रेस और बिचौलिए केवल किसानों को गुमराह कर रहे हैं। सी पी सिंह प्रदेश भाजपा कार्यालय में आयोजित संवाददाता सम्मेलन को संबोधित कर रहे थे। सी पी सिंह ने कृषि सुधार विधेयक को किसानों के लिए हितकारी बताया है। उन्होंने कहा है कि विरोधियों द्वारा फैलाया जा रहा भ्रम बिल्कुल निराधार और गलत है।
झारखंड में कोरोना के बिना लक्षण और हल्के लक्षण वाले मरीज को खिलाई जाएगी आइवरमेक्टिन दवा। कोरोना के बिना लक्षण वाले और हल्के लक्षण वाले मरीजों को आइवरमेक्टिन दवा दी जाएगी। साथ ही कोरोना मरीजों के संपर्क में आने वाले व्यक्तियों तथा कोरोना जांच व इलाज में लगे स्वास्थ्यकर्मियों को भी संक्रमण से बचाने के लिए यह दवा दी जाएगी। बता दें कि स्वास्थ्य सचिव डॉक्टर नितिन मदन कुलकर्णी ने इसे लेकर सभी सिविल सर्जन, मेडिकल कॉलेजों के पदाधिकारियों तथा नोडल पदाधिकारियों को निर्देश दिए हैं। दूसरे राज्यों से झारखंड आने वाले बगैर प्रशासनिक अनुमति बाहर निकले तो होगी कार्रवाई। झारखंड सरकार की ओर से जारी की गई गाइडलाइन के अनुसार ट्रेन, बस, हवाई जहाज अथवा निजी वाहनों से दूसरे राज्यों से आने वाले लोगों को अपनी यात्रा का विवरण Jharkhand travel dot N I C dot in पर अपलोड करना होगा। इसके आधार पर जिला प्रशासन संबंधित व्यक्ति की निगरानी करेगा। नई गाइडलाइन में नियमों के अनुपालन की जवाबदेही यात्रा करने वाले व्यक्ति की तय की गई है। सरकार नवरात्र से पहले मां छिन्नमस्तिका मंदिर खोलने पर करे विचार, हाईकोर्ट। रामगढ़ के मां छिन्नमस्तिका मंदिर को खोलने की मांग वाली याचिका पर हाई कोर्ट में सुनवाई हुई। अदालत ने कहा कि सरकार अपने देवघर मंदिर को खोलने के लिए जारी एस ओ पी के तहत मंदिर खोलने पर विचार करे। सरकार ने कहा कि धर्म स्थलों को खोलने पर विचार करने के लिए एक कमेटी बनी है जो इस पर निर्णय लेगी। नवरात्र से पहले इस पर निर्णय लिया जा सकता है। लंबित पेंशन शीघ्र करने का निर्देश खूंटी उपायुक्त। खूंटी उपायुक्त शशि रंजन के निर्देश पर शुक्रवार को पेंशन अदालत का आयोजन किया गया। इस दौरान विभिन्न विभागों के तहत लंबित पेंशनों के मामलों की समीक्षा की गई। मौके पर संबंधित विभाग के अधिकारियों को लंबित पेंशन के मामले का निस्तारण कर पेंशन अदालत की अगली बैठक में अद्यतन प्रतिवेदन के साथ उपस्थित होने का निर्देश दिया गया। पचास हजार झारखंड आंदोलनकारियों के पेंशन लंबित। आजसू पार्टी के केंद्रीय महासचिव और गोमियो विधायक लंबोदर महतो ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से झारखंड आंदोलनकारी चिन्हितीकरण आयोग का गठन करके आंदोलनकारियों की समस्याओं के समाधान करने का आग्रह किया है। उन्होंने शुक्रवार को मुख्यमंत्री को इस बात से अवगत कराया है कि झारखंड आंदोलनकारी चिन्हितकरण आयोग का कार्यकाल पिछले अप्रैल माह में ही समाप्त हो चुका है। धन्यवाद। वीडियो को एक लाइक कर अपने फेसबुक और व्हाट्सएप पर अवश्य शेयर करें। साथ ही साथ आप कमेंट में हमें अपना सुझाव अवश्य दें। Thank you.